बुधवार को पतंजलि बाबा रामदेव और बालकृष्ण ने अखबारों में एक और माफीनामा छपवाया है। इसमें उन्होंने बिना शर्त कोर्ट से माफी मांगी है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में लगातार सुनवाई चल रही है। पतंजलि ने बुधवार को छपवाए गए माफीनामे में लिखा था कि उन्होंने विज्ञापनों को प्रकाशित करने में जो गलती की है वो गलती आगे नहीं होगी। ईमानदारी से बिना शर्त माफी मांगी है। उन्होंने वादा भी किया है कि ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी। पहले भी 22 अप्रैल को पतंजलि ने सड़सठ अखबारों में माफीनामा छपवाया था। पतंजलि ने 23 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस अमानतुल्लाह की बेंच को इसकी जानकारी दी थी। जस्टिस हिमा कोहली ने पतंजलि से पूछा था कि उनके विज्ञापन जैसे रहते हैं, इस माफीनामे का भी साइज वही था क्या? कृपया इन विज्ञापनों की कटिंग ले और हमें भेज दे। पतंजलि बाबा रामदेव और बालकृष्ण अगले दो दिन में ऑन रिकॉर्ड माफीनामा जारी करेंगे, जिसमें लिखा होगा कि उन्होंने गलती की है। मामले की अगली सुनवाई 30 अप्रैल को होगी।